हेलो नमस्ते, मैं reiki मास्टर crystal हीलर आप सभी का 888healing में स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। मेरा चैनल बेस्ड है reiki crystal तथा angel numbers पे। आज का मेरा विषय है reiki symbol cho ku rei. चो कु रे को सिंबल ऑफ पावर भी कहते हैं। चो कु रे है symbol of power, protection and prosperity. Cho ku rei symbol में डिवाइन एनर्जी है। जैसे कि हमारा ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड पूरा घूमता है एक चक्र में, या फिर तारामंडल एक पूरा चक्र में घूमता है, हमारा सूर्यमंडल एक चक्र में घूमता है, वैसे ही चक्र चो कु रे symbol में है। सेम वैसे ही चक्र हमें भगवान शालिग्राम में दिखने को मिलते हैं तथा गोमती रिवर में मिलने वाले गोमती चक्र में भी ये चक्र मिलते हैं। वैसे ही हमारे बॉडी के साथ चक्र है, उसमें भी ये चक्र है। मतलब चो कु रे symbol का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। यूनिवर्सल तौर पे, एनर्जी के तौर पे, हर तरह से चो कु रे symbol बहुत ही महत्वपूर्ण है। चो कु रे symbol इच्छा पूर्ति का, मैनिफेस्टेशन का भी सिंबल कहा जाता है। चो कु रे symbol में डिवाइन एनर्जी है, जहाँ कोई भी एनर्जी नहीं पहुँच सकती, कोई दवाई या किसी भी चीज़ से काम नहीं चलता, कहीं रास्ता अगर नहीं मिलता तो चो कु रे symbol जहाँ कुछ भी नहीं पहुँच सकता है वहाँ चो कु रे symbol की एनर्जी वहाँ पहुँच पाती है। इतना पावरफुल और डिवाइन एनर्जी से भरा हुआ है चो कु रे symbol, इसीलिए इसे सिंबल ऑफ पावर कहते हैं। चो कु रे हमारे शरीर में हमारे चक्रों को भी बैलेंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, हमारी बीमारियों में तथा स्टडी के लिए, प्यार के लिए, हर तरह की इच्छा पूर्ति के लिए चो कु रे symbol को इस्तेमाल में लिया जाता है। चो कु रे symbol जो लोग reiki नहीं जानते हैं वो भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। इसे ड्रॉ करना भी बहुत ही आसान है। ज़रूरी नहीं है कि आपने reiki सीखी है तो ही आपको ये काम करना है या इसको यूज़ करना है। बिना reiki के भी कोई भी इसे आसानी से बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बुज़ुर्ग के लिए, ऑफिस में कहीं भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चो कु रे symbol बनाने का तरीका है, पहले आप पेन से सात बना लो, फिर एक, दो और ढाई आपको सर्कल बनाने हैं। सर्कल एक दूसरे को नहीं छूने चाहिए। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जब आप ये सिंबल ड्रॉ करें, पेन को बीच में बिल्कुल ही नहीं उठाना है। चो कु रे को जब आप स्टडी के लिए यूज़ कर रहे हो तो ब्लू या जामनी पेन का यूज़ करें। प्रॉस्पेरिटी के लिए आप यूज़ कर रहे हो किसी ऑफिस में तो उसको हरे कलर की पेंसिल साई पेंसिल या पेन से ड्रॉ करें। और बीमारियों में प्यार के लिए इसे आप लाल कलर की पेन से इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके पास ये सब कलर की पेन नहीं है तो सिर्फ लाल या ब्लू कलर की भी पेन चलेगी।
हमारे गोमती चक्र में जो चक्रास है, जो ड्रॉ किए हुए दिखते हैं, उसका भी चो कु रे सिंबल जितना ही महत्व है। इसीलिए आप चो कु रे के साथ गोमती चक्र को भी इस्तेमाल कर सकते हो। तीन गोमती चक्र आप अपने पर्स में रख सकते हो, पानी की बोतल में रख सकते हो, मटके में रख सकते हो। इसका भी इस्तेमाल और इसका भी आपको रिजल्ट चो कु रे सिंबल जितना ही पावरफुल मिलेगा। आप दोनों को कंबाइन भी कर सकते हो, सिंबल को भी और गोमती चक्र का भी यूज़ कर सकते हो। पीने के पानी की बोतल में, आप कांच के जग में इस सिंबल को ड्रॉ कर सकते हो, पेपर से चिपका भी सकते हो। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इसमें एफर्मेशन या अपने भाव को डालना। जितने अच्छे, जितने पॉजिटिव आप भाव डालोगे, उतना ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। आप अगर बीमार के लिए यूज़ कर रहे हो तो आप हेल्थ या फिर हीलिंग ऐसे वर्ड्स को यूज़ करें। बच्चों के लिए नॉलेज का वर्ड आप लिख सकते हो। ऐसे ज़रूरत के हिसाब से आप चो कु रे के सिंबल के साथ उससे जो भी आप चाहते हो, प्यार, प्रॉस्पेरिटी, आप उसको लिख के इसका इस्तेमाल करें और उसमें भाव डालें कि हमें मिल रहा है। आप जितने अच्छे और पॉजिटिव भाव डालेंगे उतना ही अच्छा ये आपको परिणाम देगा। चो कु रे सिंबल आप एज ए ज्वेलरी भी पहन सकते हो पेंडेंट के रूप में, या फिर आप उसको टैटू भी, लोग टैटू भी करते हैं। किसी भी तरह से आपको जैसे आपको पसंद आए। चो कु रे symbol नेगेटिविटी रूम रिमूव करने के लिए भी इस्तेमाल आता है। ऐसे चो कु रे सिंबल के बहुत अलग-अलग फ़ायदे और इस्तेमाल हैं, आप ज़रूर इसे कीजिएगा। आज की मेरी कोशिश थी चो कु रे सिंबल के बारे में जानकारी देने की। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। मेरा चैनल देखने के लिए धन्यवाद। God bless you and love you all. Thank you.